अंठानवे साल की उम्र में दिलिप कुमार जी साथ तारीक बुद्वार सुबा साड़े साथ बजे दुनिया छोड़ कर चले गए ये काफी दिनों से बहुत बिमार थे, इन्होंने अपनी बिमारी से काफी दिनों तक फाइट किया, पर इनके शरीर ने इनका साथ छोड़ दिया जहां इनके जाने का दुख इनके परिवार और इनके फैन को सबसे ज़ादा है वहीं वालीवोड अभी निताओं को भी इनके निधन की खबर सुनकर बहुत बड़ा जटका लगा है और वो अभी तक इस सदमे से बाहर नहीं निकल पाए हैं और अपनी अपनी तरीके से इने से धांजली देने का प्रियास कर रहे हैं और सोशल मीडिया के जरिये अपने अपने दुख को परकट कर रहे हैं आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही अभी निताओं से रूबरू कराने वाले हैं चिने दिलिब जी के जाने का बेहल दुख हुआ है और साथ ही ये भी बताने वाले है कि इनका रियाक्शन क्या रहा बलकि न बहुत ही बड़ा फैन था जम मुझे उनके साथ फिल्मों में काम करने का मुखा मिला तो मुझे एसा लग रहा था कि मेरी जिन्दगी सफल हो गई वो केवल मेरे एक आइडल थे बलकि मेरे मेंडोर, गाइड, दोस और मेरे गुरू भी थे मैं उन्हें कभी नहीं भूल सकता और भगवान उनकी आत्मा को शांती दे नमबर टू अनील कपूर अनील कपूर ने दिलिप कुमार जी के निधन पर अपना दुख परकड करते हुए ट्विटर पर दिलिप कुमार जी के साथ की गई फिल्मों की तस्वीरों को शेयर किया और लिखा कि अब हमारी दुनिया की चमक कम हो गई है क्योंकि हमारे वॉलिवुड का सबसे चमकीला सितारा चला गया वो मेरे पिता के सबसे करीबी थे इसी वज़े से मुझे उनके साथ तीन फिल्मों में काम करने का मोका मिला जो मेरे लिए एक गर्व की बात थी पर आग जब वो चले गए हैं फिर भी फिल्म इंडस्ट्री में सबसे महान और बहतरीन कलाकार सिर्फ दिलिप कुमार जी ही रहेंगे उनकी जगा कोई नहीं ले सकता सर्धान जिली दिलिप कुमार जी आप हमारे दिलों में और यादों में हमेशा रहेंगे नंबर थी नश्रदिन शाह, नश्रदिन शाह को भी दिलिप कुमार जी के जाने का बेहत दुख हुआ है, उन्होंने अपने दुख को जाहिर करते हुए कहा कि मैंने एक्टिंग दिलिप कुमार जी के फिल्में देखकर ही सीखी है मैं बच्पन से ही उनके ड्रेसिंग स्टाइल से लेकर डायलोग तक सब कुछ कॉपी करने की कोशिश करता आया हूँ वो हमेशा मेरे आइडल रहे हैं पर आज जब वो इस दुनिया में नहीं है तो आज ये दुनिया पूरी तरह खारी लग रही है सभी जगा बस उदासी चाही हुई है अब मेरी यही प्रातना है कि वो जहां भी रहें खुश रहें सर्थांजली दिलिप कुमार जी संजेदत को भी दिलिप कुमार जी के निधन की खबर सुन बहुत बड़ा सद्मा लगा है और उन्होंने फोटो शेयर करते हुए लिखा दिलिप साहब के साथ इतने खास पल है कि मैं शब्दों में बता नहीं सकता वो मेरी जिन्दगी में एक फादर फिगर थे हम सभी के लिए और फिल्म विरादरी के लिए एक बहुत बड़ी छती है हमने आज एक लीजन को खो दिया साहरा जी के प्रती मेरी स्कहरी समवेदनाई है भगवान उने इस कटीन समय में शक्ति बरदान करें तो दोस्तों आप इन अभिनेताओं में से किसकी बातों से सहमत है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और बॉलिवूर इंटरस्टी से जूड़ी ऐसी ही लेटिस्ट अपडेट को जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले